नमस्कार साथियों, समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्नावली श्रृंखला के साथ मैं अमित आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 2 अप्रैल 2020 और आज के हमारे प्रश्न किन मुद्दों पर आधारित हैं, आइए सबसे पहले एक नज़र डालते हैं। पहले प्रश्न में हम बात करेंगे अर्थ आवर्स डे की, वहीं दूसरे प्रश्न में हम बात करेंगे क्रिसिल द्वारा वित्त वर्ष 2021 हेतु भारत की जीडीपी विकास दर अनुमान पर। तीसरा प्रश्न आधारित होगा केंद्र सरकार द्वारा कोरोना वायरस निगरानी के लिए लॉन्च किए गए ऐप पर। वहीं चौथे प्रश्न में हम बात करेंगे कि कौन सा देश कोरोना वायरस के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। पांचवें प्रश्न में हम बात करेंगे बेनी प्रसाद वर्मा की, जिनका हाल ही में अभी निधन हो गया है। छठे प्रश्न में हम बात करेंगे कि किस रेलवे द्वारा पहले आदर्श हॉस्पिटल आइसोलेशन कोचों का निर्माण पूर्ण कर लिया गया है। सातवें प्रश्न में हम जानेंगे कि अमेरिका द्वारा कितने देशों की आर्थिक रूप से मदद के पैकेज की घोषणा की गई है। आठवें प्रश्न में हम जानेंगे कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा टीम 11 का गठन किया गया है। नौवें प्रश्न में हम बात करेंगे कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर रक्षा उत्पादन अधिनियम के लागू होने पर। वहीं दसवें प्रश्न में हम बात करेंगे आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी संस्था के प्रमुख के बारे में। तो आज के सेगमेंट में हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में अर्थ आवर्स डे कब मनाया गया? 28 मार्च, 29 मार्च, 30 मार्च और 31 मार्च। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है 28 मार्च। इस वर्ष अर्थ आवर्स डे 28 मार्च को सायंकाल 8:30 से 9:30 के बीच मनाया गया। अर्थ आवर्स डे मार्च के अंतिम शनिवार को मनाया जाता है। इस अवसर पर विश्व भर में लोगों से एक घंटे गैर आवश्यक उपकरणों की बिजली बंद करने का आह्वान किया जाता है। अर्थ आवर्स को वर्ष 2007 में World Wide Fund for Nature द्वारा लॉन्च किया गया था। इस वर्ष की थीम की अगर हम बात करें तो ये रखी गई है क्लाइमेट एक्शन। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हाल ही में क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर का अनुमान कितना कर दिया है? हमारे पास ऑप्शन है 1.6%, 2.2%, 3.5% और 4.5%। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है 3.5%। भारत की एकमात्र सर्वप्रथम क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर पूर्वानुमान 5.2 से घटाकर 3.5 कर दिया है। ये गिरावट कोरोना वायरस महामारी फैलने के कारण हो रहे नुकसान के कारण की गई है। क्रिसिल की स्थापना की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना की गई थी। इससे पहले इसे credit rating informational service of India limited के नाम से जाना जाता था। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस निगरानी के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? हमारे पास ऑप्शन है corona tracker, corona mapping, corona Kavach और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, कोरोना कवच। केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस निगरानी के लिए कोरोना कवच ऐप को लॉन्च किया है। इस ऐप को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एवं केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। इसके डेटा का उपयोग भारत में कोविड 19 मामलों का विश्लेषण और संक्रमितों के बारे में जानकारी प्रदान करने के लिए किया जाएगा। यह उपयोगकर्ता के डेटा को हर घंटे में ट्रैक करेगा और जानकारी देगा कि क्या वे पिछले एक घंटे में किसी संक्रमित व्यक्ति के पास से गुजरे हैं या नहीं। हमारा अगला प्रश्न है, कोरोना वायरस के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? हमारे पास ऑप्शन है इटली, अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, भारत। कोरोना वायरस के लिए एंटीबॉडी परीक्षण शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश भारत है। यह एक सीरोलॉजिकल टेस्ट है जो रक्त में एंटीबॉडी की खोज करता है। यह परीक्षण मौजूदा तरीकों से अलग है जो सक्रिय संक्रमण का निर्धारण करने के लिए नाक या गले के हिस्से का उपयोग करते हैं। एंटीबॉडी परीक्षण एक पुष्टिकरण परीक्षण नहीं है। यह निगरानी के उद्देश्य के लिए एक उपयोगी परीक्षण है। यह उन लोगों की संख्या के बारे में डेटा एकत्र करने में मदद करता है जो वायरस के संपर्क में आए हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में बेनी प्रसाद वर्मा का निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से थे? हमारे पास ऑप्शन है लेखन, राजनीति, खेल जगत या फिल्म जगत। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, राजनीति से। बेनी प्रसाद वर्मा पूर्व केंद्रीय मंत्री थे। वे उन्नीस सौ छियानवे से 2014 तक लोकसभा सदस्य रहे। वे समाजवादी पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। हमारे पास अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रेलवे द्वारा पहले आदर्श हॉस्पिटल आइसोलेशन कोचों का निर्माण पूरा कर लिया गया है? हमारे पास ऑप्शन है पश्चिम मध्य रेलवे, दक्षिण रेलवे, उत्तर रेलवे और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है उत्तर रेलवे। उत्तर रेलवे द्वारा पहले आदर्श हॉस्पिटल आइसोलेशन कोचों का निर्माण पूरा कर लिया गया है।
देश में कोविड 19 से लड़ने के लिए और इसे फैलने से रोकने के लिए हॉस्पिटल आइसोलेशन कोच बनाए गए हैं। प्रत्येक कोच में 10 आइसोलेशन वार्ड हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अमेरिका द्वारा कितने देशों की आर्थिक रूप से मदद करने के लिए एक सौ चौहत्तर मिलियन डॉलर पैकेज की घोषणा की गई है? हमारे पास ऑप्शन है चौवन, चौंसठ, चौवालीस या पचपन देश। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, चौंसठ देश। अमेरिका द्वारा चौंसठ देशों की आर्थिक रूप से मदद करने के लिए एक सौ चौहत्तर मिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की गई है। यह घोषणा कोरोना वायरस संकट से लड़ने के लिए की गई है। अमेरिका ने भारत को कोरोना से निपटने के लिए 2.9 मिलियन डॉलर की धनराशि देने की बात की है। हमारा अगला प्रश्न है, किस राज्य में राज्य सरकार द्वारा टीम 11 का गठन किया गया? हमारे पास ऑप्शन है राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा टीम 11 का गठन किया गया है, जिसमें कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कई अंतर विभागीय समितियां हैं। प्रत्येक समिति का नेतृत्व राज्य के वरिष्ठ अधिकारी करेंगे एवं मुख्यमंत्री इस टीम के प्रमुख होंगे। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर रक्षा उत्पाद अधिनियम लागू किया है? हमारे पास ऑप्शन है भारत, अमेरिका, ब्रिटेन और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है बी, अमेरिका। अमेरिका ने कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर रक्षा उत्पादन अधिनियम को लागू किया है। अमेरिका के खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज के लिए आपातकाल में मलेरिया की दो दवाओं की सीमित प्रयोग की स्वीकृति दी है। हमारा अगला और इस सेगमेंट का अंतिम क्वेश्चन है, आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी संस्था की प्रमुख कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? हमारे पास ऑप्शन है लक्ष्मी राय, दादी कौशल्या, राजयोगिनी दादी जानकी और इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है सी, राजयोगिनी दादी जानकी। आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी संस्था की राजयोगिनी दादी जानकी का हाल ही में निधन हो गया। भारत सरकार ने उन्हें स्वच्छता बनाए रखने के क्षेत्र में उनके कार्यों के लिए स्वच्छ भारत अभियान का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया था। तो ये थे आज के हमारे समसामयिक मुद्दों से संबंधित 10 प्रश्न। मिलते हैं कल नए 10 प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।